रूस की 30 से ज़्यादा देशों की सेनाओं के द्वारा घेराबंदी, इसके साथ साथ 300 टैंकों का घेराव, एक हमले में यूक्रेन के चार जवान शहीद, रूस के एक लाख सैनिक लगातार सीमा पर हैं तैनात, पूरे विश्व को दो धड़ में बांटने की हो चुकी है तैयारी। दोस्तों, कुछ दिनों में ये सारे संकेत देखकर सारी दुनिया डरी हुई है। अमेरिका की रूस को धमकी के बाद भी जानकार ये बताते हैं कि यह विश्व युद्ध कभी भी शुरू हो सकता है, कभी भी इस महायुद्ध की शुरुआत हो सकती है। दोस्तों, ये कोई छोटी बात नहीं, दुनिया फिर विश्व युद्ध की आग में जलने जा रही है। ऐसे में भारत के सामने एक और आफत आन पड़ी है। जी हाँ दोस्तों, यातायात बंद होने के कारण भारत के रूस और यूक्रेन में 18,000 से ज्यादा छात्र फंसे हुए हैं, जिनकी चिंता पूरे देश को है। आइए दोस्तों, हम इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे भारत अपने 18,000 फंसे बच्चों को निकालता है और आपको यह भी बताएँगे कि ये दुनिया अब कैसे वर्ल्ड वॉर की आग में झुलसने वाली है। हम आपको इस बारे में भी विस्तार से बताएँगे कि कैसे चीन ने टेढ़ी चाल चलकर भारत को एक बहुत बड़े धर्म संकट में फंसा दिया है, जिसके चक्कर में भारत को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। दोस्तों, यूक्रेन और रूस के बीच जारी तनाव के बीच भारत के लिए बड़ी समस्या 18,000 भारतीय छात्र हैं, जो यूक्रेन और रूस के अलग-अलग विश्वविद्यालयों में पढ़ रहे हैं। रिपोर्ट के अनुसार इन छात्रों में यूक्रेन और रूस के बीच संघर्ष को लेकर डर बना हुआ है। इन छात्रों का कहना है कि वे देश में संघर्ष नहीं चाहते ताकि हमारी पढ़ाई बाधित ना हो। इसके लिए छात्रों ने यूक्रेन की राजधानी कीव में भारतीय दूतावास से संपर्क किया है। छात्रों को इस बात का डर सता रहा है कि यूक्रेन और रूस के बीच कभी भी जंग छिड़ सकती है। यूक्रेन और रूस एक लंबे संघर्ष में फंसे हुए हैं। सूत्रों के मुताबिक यूक्रेन की सीमा पर रूस बड़ी संख्या में अपने सैनिकों और सैन्य उपकरणों की फौज खड़ी कर रहा है। इस बीच यूक्रेन के अलग-अलग विश्वविद्यालयों में इंजीनियरिंग और डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे 18,000 छात्रों को दोनों देशों के बीच जंग का डर सता रहा है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के करीब 200 छात्र यूक्रेन में पढ़ाई कर रहे हैं। छात्रों ने कीव में भारतीय दूतावास के पास अपना पंजीकरण करवाया है। दोस्तों, आपको बता दें कि राजेंद्र नगर के धीरज, जो यूक्रेन में डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर स्थिति और खराब होती तो दूतावास उन्हें देश से बाहर निकालेगा। दूतावास के अधिकारियों ने छात्रों के नाम, उम्र, लिंग, पासपोर्ट नंबर, यूक्रेन में स्थान और वे भारत में रहने वाले राज्य जैसे विवरण प्रदान करने के लिए कहा था। यूक्रेन और भारत में उनके संपर्क नंबर भी ले लिए गए हैं। छात्रों को उस विश्वविद्यालय का उल्लेख करने के लिए भी कहा गया जिसमें वे पढ़ रहे हैं। दूतावास की वेबसाइट के अनुसार लगभग 18,000 भारतीय छात्र यूक्रेन में विभिन्न विश्वविद्यालयों में चिकित्सा और इंजीनियरिंग का अध्ययन कर रहे हैं। उधर यूक्रेन में पढ़ाई कर रहे साहेल के भाई हासिम मोहम्मद ने कहा कि जब मैंने अपने भाई को फोन किया तो उसने मुझे बताया कि निप्रो शहर में माहौल शांतिपूर्ण है, जहाँ वो रहता है और पढ़ता भी है। लेकिन जब से मैं समाचार देख रहा हूँ तब से पिछले 15 दिनों से मैं बेचैन हूँ। मैंने उससे लगातार इलाके को लेकर अपडेट ली है, उसे सतर्क रहने के लिए भी कहा है।
गौरतलब है कि यूक्रेन और रूस के बीच जारी तनाव को लेकर भारत सरकार ने पहली बार आधिकारिक तौर पर अपनी बात रखी। मीडिया से बात करते हुए विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने शुक्रवार को कहा था कि हम यूक्रेन के हालात पर बारीकी से नजर बनाए हुए हैं। हम चाहते हैं कि क्षेत्र में दीर्घकालिक शांति और स्थिरता के लिए लगातार राजनयिक कोशिशों के जरिए स्थिति में शांतिपूर्ण समाधान हो। अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन ने पिचासी सौ अमेरिकी सैनिकों को पूर्वी यूरोप में तैनात के लिए हाई अलर्ट पर रखा है। इतना ही नहीं, अमेरिका 300 एंटी टैंक जेवलिन मिसाइलों को यूक्रेन भेज चुका है। ताजा अपडेट ये है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने रूस के 27 राजनयिकों को देश छोड़ने का आदेश दिया है। इसके अलावा बाइडन प्रशासन ने यूक्रेन को नाटो में शामिल नहीं करने की रूसी मांग को भी खारिज कर दिया है। आमतौर पर जब इस तरह की गोलबंदी होती है तो युद्ध दो देशों के बीच नहीं रह जाता, वो विश्व युद्ध की तरफ बढ़ने लगता है। हालाँकि खतरा कुछ वक्त के लिए टल जरूर गया है, लेकिन भारत के संदर्भ में दो सवाल जरूर छोड़ गया है। पहला सवाल, अगर रूस और यूक्रेन के बीच जंग छिड़ती है तो भारत को किस तरीके की मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा? और इसी से जुड़ा अगला सवाल, ऐसी परिस्थिति में भारत का क्या रुख होना चाहिए? दोस्तों, रूस और यूक्रेन के बीच जंग के हालात पैदा होने के बाद जिस तरह से अमेरिकी नेतृत्व वाले नाटो देश ने रूस की घेराबंदी की, उसमें भारत के लिए यह तय करना मुश्किल होगा कि वो रूस के साथ खड़ा हो या यूक्रेन के साथ। हर हाल में उसे बीच का रास्ता अपनाना होगा और इस बात की पुरजोर कोशिश करनी होगी कि युद्ध का खतरा किसी भी तरह से टल जाए, क्योंकि युद्ध की परिस्थिति में जो समीकरण बनते दिखाई दे रहे हैं उसमें भारत ना तो यूक्रेन के साथ खड़ा होने वाला है, अमेरिका और यूरोप को छोड़ सकता है, और ना ही यूक्रेन को अपने हिसाब से चलने की जिद पाले बैठे रूस को। ये तथ्य है कि रूस भारत का पुराना मित्र है। दोस्तों, आपको बता दें कि Swedish think tank Stockholm International Peace Research Institute की एक रिपोर्ट पर भरोसा करें तो भारत की करीब 60% सैन्य आपूर्ति रूस से ही होती है। वहीं पूर्वी लद्दाख में चीन और भारत के सैनिक टकराए थे, जो अभी भी आमने सामने हैं। ऐसे में यूक्रेन के मामले में भारत रूस को नाराज करने का जोखिम बिल्कुल भी नहीं ले सकता। लेकिन इसमें एक बेहद अहम सवाल इस रूप में उठता है कि क्योंकि चीन इस जंग में रूस के साथ खड़ा होगा, जिसकी संभावना प्रबल है, और ऐसे में वो रूस पर यह दबाव बनाएगा कि वो भारत की सैन्य सप्लाई रोक दे, तो रूस क्या करेगा? निश्चित रूप से ड्रैगन की इस तरह की शर्तें भारत से ज्यादा रूस के लिए मुश्किलें पैदा करने वाली होंगी। लेकिन जो लोग भारत और रूस के संबंधों को नजदीकी से समझते हैं वो इस बात को अच्छे से जानते हैं कि भारत के लिए सैन्य आपूर्ति तो रूस कभी नहीं रोकेगा, लेकिन जो हालात बन रहे हैं उसमें रूस और चीन के बीच जो खिचड़ी पक रही है उस पर भारत की पैनी नजर बनी रहनी चाहिए।
दोस्तों, नेहरू के प्रधानमंत्रित्व काल के दौरान की बात करें तो उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा मिसाइल संकट और भारत पर चीन का हमला दोनों एक साथ हुए थे। तब सोवियत यूनियन को चीन के समर्थन की ज़रूरत थी। ऐसे में रूस ने भारत को मुश्किल वक्त में समर्थन नहीं दिया था। कहने का मतलब यह है कि जब रूस का अपना हित टकराएगा तो वो भारत के साथ संबंधों की परवाह नहीं करेगा। जिस तरह से अमेरिका एक साथ रूस और चीन को मैनेज नहीं कर सकता, ठीक उसी तरीके से भारत एक साथ रूस और अमेरिका दोनों का साथ नहीं दे सकता। यूरोप और अमेरिका भी भारत के अहम साझेदार हैं। भारत चीन सीमा पर निगरानी रखने में भारतीय सेना को अमेरिकी पेट्रोल एयरक्राफ्ट से भी मदद मिलती है। सैनिकों के लिए विंटर क्लोथिंग भारत अमेरिका और यूरोप से ही खरीदता है। इतना ही नहीं, भारत को यह भी देखना होगा कि अमेरिका के साथ रणनीतिक साझेदारी खत्म होने के बाद से पाकिस्तान रूस के साथ द्विपक्षीय साझेदारी बढ़ाने में लगा हुआ है। यूक्रेन संकट के कारण अगर भारत और रूस के रिश्ते प्रभावित होते हैं तो पाकिस्तान के लिए यह सुनहरा मौका होगा। हाल ही में पाकिस्तानी पीएम इमरान खान ने फोन कर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को पाकिस्तान आने का न्योता भी दिया है। पुतिन अगर ऐसा करते हैं तो ये उनका पहला पाकिस्तान दौरा होगा, जो भारत के लिए खतरे की घंटी से कम नहीं होगा। लिहाजा रूस यूक्रेन जंग भारत के लिए एक साथ कई मुश्किलों को खड़ी करेगा। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि अमेरिका संघर्ष में शामिल क्यों होना चाहता है। दोस्तों, क्रीमिया पर कब्जा करने और डोनबास संघर्ष का समर्थन करके रूस ने यूक्रेन के लिए बुडापेस्ट ज्ञापन सुरक्षा आश्वासन को तोड़ा है। ये उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका, ब्रिटेन और रूस के बीच हुआ एक समझौता है, जिसका लक्ष्य यूक्रेन द्वारा परमाणु हथियारों को त्यागने की प्रतिबद्धता के बदले में उसकी संप्रभुता की रक्षा करना है। तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हमने आपको बहुत सी बातें बताने की कोशिश की। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें इस वीडियो को और इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। जल्द से जल्द हम फिर मिलेंगे एक और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।